नंदिता मैम, आजकल हम अपने मोबाइल से भी कंप्यूटर चला लेते हैं, ये कैसे संभव है?
सही कहा राजेश। सबसे पहले मोबाइल कंप्यूटर्स 1980 के दशक में बने थे। हालाँकि वो बहुत भारी थे और उन्हें कहीं ले जाना मुश्किल था। मैं तुम्हें मोबाइल कंप्यूटर्स या फोन्स के बारे में और बताती हूँ। पहला मोबाइल कंप्यूटर्स का विकास ऑसबॉर्न वन और कॉम्पैक पोर्टेबल ने किया था। हालाँकि उन्हें प्लग इन करने की ज़रूरत पड़ती थी। अगर लैपटॉप्स की बात करें तो पहले बने कंप्यूटर को ग्रिड कंपासेस कहा गया। इन कंप्यूटर्स में बैटरीज लगी थीं, जिससे इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत पूरी की जाती थी। टेक्नोलॉजी में रोज हो रहे बदलाव ने इसे पोर्टेबल बैटरी से चलाने में सफलता हासिल की। 2000 के दशक में पोर्टेबल कंप्यूटर्स बहुत लोकप्रिय हुए थे। उसके बाद स्मार्टफोन्स और टैबलेट्स का इजाद किया गया। ये कई तरह के ऑपरेटिंग सिस्टम्स के ज़रिए काम करते हैं और बहुत कम वक्त में ही उन्होंने कंप्यूटिंग वर्ल्ड की दुनिया पर कब्जा कर लिया।